राजा बोला रात है, रानी बोली रात है, मंत्री बोला रात है, संतरी बोला रात है, ये सुबह सुबह की बात। दरअसल गुजरात में विधानसभा चुनाव करीब आ चुके हैं। भाजपा अपने सारे हथकंडे जो है अब गुजरात विधानसभा चुनाव में लगा रही है। चाहे फॉक्सकॉन की वेदांता जो कारखाना है उसे गुजरात में शिफ्ट करना हो या फिर कोई अन्य चीज़। आज draupadi murmu का एक बयान आया जिसमें उन्होंने कहा कि देश गुजरात का नमक खा रहा है और देश को अहसानमंद रहना चाहिए। यानी कहीं ना कहीं draupadi murmu ने अपने बयानों से ये बताना चाहा कि गुजरात जो है वो एक अलग देश है और बाकी जो देश है वो गुजरात से अलग है। गुजरात एक अलग देश है और भारत एक अलग देश है। draupadi murmu ने ये बताना चाहा। दरअसल गुजरात के कच्छ में जो है नमक का उत्पादन होता है। नमक के किसान वहाँ नमक बनाते हैं और देखिए वो नमक पूरा देश खाता है। अगर जिस हिसाब से draupadi murmu बात कर रही हैं तो उस हिसाब से झारखंड का बॉक्साइट जो है उसके वजह से बिल्डिंग्स खड़ी होती हैं और पूरा देश केरला का मसाला खाता है। तो ऐसी कई सारी चीज़ें हैं। देश को अब जिस तरीके से धर्म के नाम पर बांट दिया गया, अब कहीं ना कहीं राज्यों को भी विभाजित करने की जो है यहाँ पर रणनीति तैयार की जा रही है। अगर बात करें गुजरात के कच्छ की तो नमक के किसान, जी हाँ, नमक के किसान जो पहले जो जो नमक के किसान अपनी खेती करते थे नमक की, उसे एक जगह करके जो कमाया करते थे उससे अपना घर चलाया करते थे, लेकिन आज उस नमक पर जो है प्राइवेट कंपनियों ने अपना धावा बोल दिया है और जो नमक दो से तीन रुपए किलो में बिकता था आज वही नमक पंद्रह से बीस रुपए किलो मिलता है। याद दिलाएं आपको, टाटा नमक आया था और उसका प्रचार प्रसार हुआ था किस तरीके से कि इंडिया का नमक, तो इंडिया का नमक आज देखिए पंद्रह से बीस रुपए मिल रहा है। जो नमक के किसान जो नमक बनाते थे उन्हें प्रति टन नमक पर, यानी कि ढाई सौ से तीन सौ टन नमक जो है पर दिन उत्पादन किया जाता है, उसमें एक टन नमक पर जो है मात्र पचास पैसे की बचत जो है नमक के किसानों को होती है। नमक के किसानों की अगर मेहनत बताएं तो वो जो है वहां पर नमक के खेतों में जिस तरीके से काम करते हैं वहां पर उनके पैर जो है पतले हो जाते हैं और पैरों की हड्डियां जो है वो इतनी कड़ी हो जाती हैं कि जलाने से भी वो राख नहीं होती। कुछ नमक के किसानों के परिजन बताते हैं कि जब उनकी मृत्यु के बाद उन्हें जलाने ले जाया जाता है तो उनके पैर बच जाते हैं और पैर को उठा करके वापस से नमक के कब्र में डाल दिया जाता है ताकि वो ऑटोमेटिक जो है डिकम्पोज हो जाए। तो ये हाल है नमक के किसानों का। और गुजरात में नमक के किसानों की स्थिति लगातार तमाम बीमारियों से वो ग्रसित रहते हैं, चाहे वो ब्लड प्रेशर की बीमारी हो, हार्ट की बीमारी हो, सारी बीमारी जो है उनको होती है, लेकिन सरकार उनके लिए कोई पुख्ता इंतजाम नहीं कर रहा है। गुजरात के गुजरात में नमक और इन सब चीज़ों के नाम से सियासत करने से पहले इन सब के उत्पादकों के जो ज़रूरियात है उस पर सियासत की जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही था, तब तक के लिए बने रहिए और देखते रहिए next9newsnation। धन्यवाद।